पेसमेकर के बारे में जानने से पहले हमें हार्ट की जो संरजना है वो जानना चाहिए हार्ट एक मानसल ग्रंथी है मानसपेशों का बना हुआ है कक्ष है उसमें उपर के हिस्से में दो कक्ष होते हैं नीचे में दो कक्ष होते हैं मानिकि टोटल चार कक्ष याने के चार चेम जैसे हमारे घरों में बिजली और पानी की सप्लाई होती है वैसे ही हार्ट में बिजली और पानी की सप्लाई होती है पानी की सप्लाई याने कि पतली ट्यूब होती है जिसको हम कहते हैं आर्टरी जो कि हार्ट की मान स्पेशियों को ब्लड सप्लाई करती है इन आर्ट्री में जब रुकावट होती है या आर्ट्री बंद हो जाती है तो मान स्पेशियां खराब हो जाती है उसको हम कहते हैं हार्ट टैक जो दूसरे तरफ हम देखे हैं तो हार्ट में जो बिजली की सप्लाई है मानने कि हार्ट को नीमित रूप से संकुचन के लिए करेंट की ज़रुत होती है उसके लिए प्रकृती ने एक पावर हाउस बनाया है जहां से करेंट निकलता है और पूरे हार्ट में फैलता है पतले केबल्स के द्वारा जैसे घर में केबल्स लगे होते हैं बिजली के सप्लाई के लिए वैसी पतले केबल्स होते हैं से करेंट के सप्प्लाई होती है और हार्ट के मान स्पेश्यों में एक संगुचन होता है जब इस करेंट सिस्टम में यानि कि जो हार्ट की जो वो जो रचना है जहां से करेंट निकलता है और current के फैलने में कोई समस्या होती है तो उसके कारण जो तकलीफ होती है उसको हम कहते हैं Heart Block एक तरीके का ये समस्या है जिसमें की नाड़ी की गती कम हो जाती मरीज को चक्कर आने लगते हैं इसको कहते हैं Heart Block Heart Block के इलाज के लिए जो यंत्र उप्योग में आता है उसको हम कहते हैं पेसमेकर जैसा कि मैंने बताया कि Heart Block जो Heart के जो Current Generating Apparatus है Natural Current Generating Apparatus जहां से Current निकलती है उसमें या तो खराबी है या जो केबल्स है नेचरल केबल्स हैं Heart के अंदर राइट और लेफ्ट साइड में उनमें खराबी होने के कारण होती है तो कुछ मरीजों को जब यह तकलीफ होती है तो पून रूप से उसमें Current Generation रुप जाता है और उनकी नाड़ी की कतीर कम हो जाती है और चक्कर आने लगता है कुछ लोगों में ऐसा होता है कि थोड़ी तेर के लिए कुछ सेकंड के लिए होते हैं और ठीक हो जाता है और फिर यह बाद में होने लगता है तो इस समस्या के लाज के लिए जो यंत्र होता है उसको हम पेस्मेकर कहते हैं पेस्मेकर बहुत ही सरल तरीके से काम करता है जैसे कि हम घर में inverter लगा देता है इनवर्टर लगाते हैं तो एक generator source होता है जिस को की जो पहले से जो केबल लगए हैं उनसे connect करते है जब जब power failure होता है तो inverter अपने आप काम करने लगता है वैसे ही pace maker काम करता है हम दो तारे हाट के एक उपर के चिम्बर में और एक नीचे के चिम्बर में लगा कर उसको एक generator से हम connect कर देते हैं जिसको की बैटरी कहते हैं और उसको हम चाती में चमडी के नीचे लेफ्ट या राइट साइड में fix कर देते हैं जो आप बाहर से देख नहीं सकते और ये दोनों केबल जो हाट के दोनों चिम्बर से आके generator से connected है वो एक अपना circuit बना लेती हैं और demand mode में काम करते हैं जैसे की inverter demand mode में काम करता है जैसी power failure होता है inverter काम करने लगता है वैसे ही हम हाट में पेसमेकर में एक fix करते थे हैं कि यदि मरीज का अपना नाडी की गती 50 या 60 से कम हो तो पेसमेकर अपने आप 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 आटोमेटिक काम करने लगता है तो ये पेसमेकर